आज हम बात करेंगे दो मॉडर्न क्रिकेट के सुपरस्टार्स के बारे में, Virat Kohli और Babar Azam. एक तरफ है इंडिया का रन मशीन और दूसरी तरफ है पाकिस्तान का किंग बाबर। यही दोनों प्लेयर्स सिर्फ अपने मुल्कों के नहीं, पूरी दुनिया के फैंस के दिल जीत चुके हैं। चलिए देखते हैं स्टैट्स और परफॉर्मेंसेस के जरिए कौन कहां खा रहा है। Virat Kohli ओडीआई क्रिकेट का किंग, अपने इंप्रेशनेबल करियर में बहुत सारे रिकॉर्ड्स बनाए हैं। उनके पास हैं 30,000 रन्स और 47 सेंचुरीज। Kohli का एवरेज है तकरीबन 58, जो अब तक के सबसे कंसिस्टेंट बैट्समैन में से एक है। उनके बैटिंग स्टाइल और अग्रेशन हर मैच में देखने लायक होती है। दूसरी तरफ Babar Azam भी किसी से कम नहीं, उनके पास हैं 6000 रन्स और 19 सेंचुरीज। उनका एवरेज है 57, जो मॉडर्न क्रिकेट के टॉप प्लेयर्स में से एक है। बाबर का स्ट्राइक रेट स्लाइटली लोअर है, लेकिन उनकी टेक्निक और कंसिस्टेंसी फिनोमिनल है। उनकी बैटिंग एफर्टलेस और ग्रेसफुल होती है और वो हर बॉलर के लिए एक चैलेंज होते हैं। अगर टी ट्वेंटी क्रिकेट की बात करें तो Kohli के पास हैं 4000 प्लस रन्स और उनका एवरेज है 52, जो टी ट्वेंटी क्रिकेट में बहुत रारे है। उनकी बिग मैच परफॉर्मेंसेज उन्हें और भी खास बनाती हैं। Kohli का टेम्परमेंट और उनके रन बनाने की शक्ति टी ट्वेंटी में भी दिखाई देती है। Babar Azam भी टी ट्वेंटी में अपना इंपैक्ट डाल चुके हैं। उनके पास हैं 3900 प्लस रन्स और एवरेज 45। उनकी पार्टनरशिप बिल्डिंग और एंकर रोल खेलने की एबिलिटी उन्हें यूनिक बनाती है। बाबर ने सबसे फास्ट 1000 टी ट्वेंटी रन्स बनाए हैं, जिससे वो अपने काबिल बन गए हैं। जब हम कैप्टनसी इंपैक्ट की बात करते हैं तो Kohli ने इंडिया को बहुत सी सीरीज जितवाई हैं। उनका विन परसेंटेज 68% है इन ओडीआईज। वो अग्रेसिव और फियरलेस कैप्टन के तौर पे जाने जाते हैं। Kohli अपने टीम को मोटिवेट करके उनको जीत की ओर लेकर जाते हैं। Babar Azam की कैप्टनसी रिलेटिवली नई है, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान को ICC T twenty world cup 2021 के सेमीफाइनल्स तक पहुंचाया। उनका विन परसेंटेज भी 60% प्लस है। बाबर काल्म और कंपोज्ड लीडर हैं, जो अपने प्लेयर्स को कॉन्फिडेंस देते हैं। दोनों ही प्लेयर्स अपने तरीके से ग्रेटनेस अचीव कर रहे हैं। Virat Kohli कंसिस्टेंसी और एग्रेशन का सिंबल हैं, जबकि Babar Azam टेक्निक और एलिगेंस का एपिटोमी है। दोनों में अपना अलग चार्म है और वो अपने फैंस के दिल में बस गए हैं। लेकिन सवाल यह है, आपके हिसाब से कौन है बेटर? कमेंट्स में अपना जवाब जरूर दें। अगर आपको ये कंपैरिजन पसंद आया तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया दोस्तों।